मैं हूं नफीसा खान, स्वागत करती हूं आपका Shudh Manoranjan में। दोस्तों, सत्तर और अस्सी के दशक में एक बेहद ही खूबसूरत बॉलीवुड एक्ट्रेस हुआ करती थी सुलक्षणा पंडित। सुलक्षणा अब बहत्तर साल की हो चुकी हैं। बारह जुलाई उन्नीस सौ अड़तालीस को सुलक्षणा का जन्म हुआ था। अपने दौर की मैगजीन में छपी खबरों के मुताबिक सुलक्षणा Sanjeev Kumar से बेइंतहा मोहब्बत करती थीं, लेकिन Sanjeev Kumar के दिलो दिमाग पर सिर्फ और सिर्फ हेमा मालिनी के प्यार का सुरूर छाया हुआ था और इसी वजह से उन्होंने सुलक्षणा के प्रेम प्रस्ताव को भी ठुकरा दिया था। सुलक्षणा ने Sanjeev Kumar को बहुत मनाया कि वो उससे शादी कर लें, लेकिन ऐसा नहीं हो सका। उन्नीस सौ पचासी में जब Sanjeev Kumar की असमय मौत हुई तो सुलक्षणा मानिए इस सदमे से कभी पूरी तरह उबर नहीं पाई। कहते हैं सुलक्षणा अपना मानसिक संतुलन खो बैठी और वो किसी को आज पहचानती भी नहीं हैं। उन्हें फिल्में मिलनी बंद हो गई थी और फिर गायकी भी छूट गई थी। अपने दौर की वो खूबसूरत अदाकारा आज इतनी बदल चुकी हैं कि उन्हें पहचानना भी मुश्किल हो जाता है। सुलक्षणा की छोटी बहन एक्ट्रेस विजेता पंडित ने एक इंटरव्यू में बताया था कि Sanjeev Kumar ने उनकी बहन को धोखा दिया था। इस वजह से उनकी दीदी अपना मानसिक संतुलन खो बैठी थी। उनकी हालत इतनी ख़राब हो गई थी कि वो अपनों को भी नहीं पहचान पाती थी। विजेता ने बताया कि दो हज़ार छह में वो उन्हें अपने घर पे ले आई थी। वो एक ही कमरे में रहती और किसी से मिलती जुलती भी नहीं है। एक बार बाथरूम में गिर जाने की वजह से उनका हिप बोन टूट गया था और इसके बाद उनकी चार बार सर्जरी भी हो चुकी है। इस वजह से वो ठीक से चल भी नहीं पाती हैं। सुलक्षणा को आखिरी बार पब्लिकली आदेश श्रीवास्तव की मौत के बाद प्रार्थना सभा में देखा गया था। बारह जुलाई उन्नीस सौ अड़तालीस को जन्मी सुलक्षणा ने बहुत कम उम्र से ही किशोर कुमार के साथ स्टेज पर गाना शुरू कर दिया था। जब उन्होंने किशोर कुमार की फिल्म दूर का राही में एक गीत गाया, बेकरार दिल तू गाए जा, तभी सुलक्षणा की आवाज़ ने सुनने वालों का मन मोह लिया था। ये नई आवाज़ ऐसी थी जो आशा लता को चैलेंज कर सकती थी। किशोर और सुलक्षणा में गहरा लगाव भी रहा। सुलक्षणा किशोर कुमार शो का अभिन्न हिस्सा थी, पर किशोर कुमार ने सुलक्षणा को अपनी प्राइवेट संपत्ति बनाकर रखा। उनके साथ रहकर सुलक्षणा को अपना व्यक्तित्व दबा हुआ महसूस हुआ। वो किशोर कुमार की स्टेज गायिका बनकर रह गईं। सुलक्षणा इस स्थिति से ऊब चुकी थीं। वो बस एक मौके की ताक में थी जब किशोर कुमार को गुड बाय कह सकें। ऐसे में सुलक्षणा को संकल्प में हीरोइन बनने का ऑफर मिला तो उन्होंने बिना एक सेकंड भी सोचे ये ऑफर स्वीकार कर लिया।
फिल्म का शूट पूरे होते होते सुलक्षणा की एक्टिंग कला निर्माताओं के सामने आ गई। सुलक्षणा को एक के बाद एक कई फिल्में मिलने लगीं। इसके बाद सुलक्षणा ने राज, अपनापन, खानदान, चेहरे पे चेहरा, धर्म संकट, वक्त की दीवार सहित कई फिल्मों में काम किया। उन्नीस सौ अस्सी में उनका एक एल्बम जज्बात आया था। सुलक्षणा ने इसमें जीतेंद्र, विनोद खन्ना, राजेश खन्ना, ऋषि कपूर, राकेश रोशन सहित नामी एक्ट्रेस के साथ स्क्रीन शेयर की है। लेकिन फिल्म इंडस्ट्री की वो खूबसूरत एक्ट्रेस जिस तरह फिल्मों में आई थी उसी तरह फिल्मों से न जाने कब गायब हुई पता ही नहीं चला। इसकी एक वजह ये भी माना जाता है कि सुलक्षणा पंडित एक बहुत ही उम्दा गायिका थी। कुछ फिल्मों में काम करने के बाद उन्होंने अपने निर्माता निर्देशकों के सामने ये मांग रखी कि अपने किरदार के लिए वो अपनी ही आवाज़ देंगी, उनकी आवाज़ कोई और सिंगर जैसे कि लता या आशा बिल्कुल नहीं देंगी। लेकिन उनकी ये जो शर्त थी उस ज़माने के डायरेक्टर प्रोड्यूसर को पसंद नहीं आई और यही वो शर्त थी कि वो धीरे धीरे फिल्मों से दूर होती चली गई और बाकी जो बची कुची कसर थी वो Sanjeev Kumar के गम ने पूरी कर दी। और इस तरह बॉलीवुड का एक चमकता सितारा कब धूमिल हो गया पता ही नहीं चला। फिल्म इंडस्ट्री की वो बेहद ही खूबसूरत एक्ट्रेस आज बीमार हैं, अपना मानसिक संतुलन खो चुकी हैं, किसी को पहचानती तक नहीं हैं। सुलक्षणा की ज़िंदगी अब उनकी छोटी बहन विजेता के भरोसे कट रही है। तो ये थी कहानी सुलक्षणा पंडित की। उम्मीद करते हैं सुलक्षणा पंडित के बारे में ये ख़ास जानकारी आपको पसंद आई होगी और आपके मन में अगर कभी भी सुलक्षणा पंडित को लेके कोई सवाल उठा होगा, कोई खोज मची होगी, तो उन बातों का आपको इस वीडियो में जवाब ज़रूर मिला होगा। फ़िलहाल इसी के साथ ही दीजिए हमें इजाज़त, लेकिन चलते चलते आपको याद दिला दें कि अगर ये जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो इसे लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा Shudh Manoranjan को और बने रहिए Shudh Manoranjan के साथ।